Hello Everyone, जय हिंद, welcome back to my channel. Friends, दो वीक से बहुत बिजी शेड्यूल चल रहा था, अभी भी 15 दिसंबर तक शेड्यूल ऐसे ही रहेगा, मीन्स वीडियोस नहीं ला पाऊँगा कंटिन्यूअस। बट अभी मैं आप सबके लिए लेकर आ गया हूँ wipro के रिलेटेड दो बड़े अपडेट्स। पहला है हमारे पास में डॉक्यूमेंट अपलोड जो आपका इशू आ रहा था उसके रिलेटेड, और दूसरा है हमारे पास में ongoing global campus hiring का ओरिएंटेशन प्रोग्राम, मतलब सॉरी Onboarding प्रोग्राम, उसके रिलेटेड। तो दोनों के बारे में अपडेट देने वाला हूँ, फुल इन्फॉर्मेशन इस video में। video को एंड तक देखिएगा, साथ ही आप अपने चैनल NewTechWorld को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा डेली नए नए job प्रिपरेशन और अपडेट्स के लिए। आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो इंस्टा आईडी है वहाँ पर मुझसे कनेक्ट हो जाइए, क्योंकि वहाँ पर मैं एक एक अपडेट आप सबके लिए लेकर आ रहा हूँ, चाहे आपका job के रिलेटेड हो या आपका प्रिपरेशन के रिलेटेड हो। अगर किसी तरह का कोई क्वेरी है तो मुझे डायरेक्ट मैसेज करिए, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इंस्टा आईडी है वहाँ पे मैं पर्सनली आपको गाइड कर दूंगा, पर्सनली आपकी हेल्प कर दूंगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं फ्रेंड्स। अभी जो हमारे पास में पहला अपडेट है वो है हमारा wipro का एम्बार्क डॉक्यूमेंट अपलोड के रिलेटेड। मीन्स जितने भी students का बैकग्राउंड वेरिफिकेशन में प्रॉब्लम आ रहा था, चाहे वो उनका डीओबी से रिलेटेड था, चाहे वो उनका फोटोग्राफ से रिलेटेड था, उनका बैकग्राउंड वेरिफिकेशन लिंक नहीं काम कर रहा था उससे रिलेटेड था, उनके रिजल्ट से रिलेटेड था, सारा का आंसर मैंने किया, सारा का सॉल्यूशन बताया, क्या क्या करना है आपको, कैसे आपका प्रॉब्लम सॉल्व होगा। और बहुत सारे students का ऑलरेडी प्रॉब्लम सॉल्व हो चुका है। उसी के रिलेटेड जो पहला अपडेट है वो ये means manager dot campus at the rate wipro dot com की तरफ से बहुत सारे students को मेल आया है कि dear candidate, thank you for writing to us, we would request you to wait for further communication regarding the corrections. Means जिनका करेक्शन अभी तक नहीं हो पाया है उन सब के लिए ये एक मेल आया है, और जिनका करेक्शन हो चुका है उन सब के पास में उन सारे students के लिए ये एक दूसरा मेल आया है। आप देख सकते हैं wipro ग्लोबल कैंपस हायरिंग का ही। आप नीचे यहाँ पे देख सकते हैं मेंशन किया हुआ है that wipro candidature update, dear candidate, greetings from Wipro and this is to inform that your name has been corrected in your records. Means जो भी आपका करेक्शन था, like यहाँ पर टॉपिक दिया हुआ है ऊपर में date of birth correction, means जितने भी students का 1990 आ रहा था डेट ऑफ बर्थ, उन सब का बैकग्राउंड वेरिफिकेशन में, बैकग्राउंड डॉक्यूमेंट्स में manager dot campus at the rate wipro dot com को जब मेल किया आपने, तो उसके बाद में आपका डेट ऑफ बर्थ चेंज हो चुका है और वहाँ पे अपडेट हो चुका है फ्रेंड्स। इसके बाद में जो दूसरा अपडेट है हमारे पास में वो है आपका global campus hiring update 2021। Means जितने भी 2020 और 2021 बैच students हैं जिनका अभी एचआर राउंड कंप्लीट हो चुका है, उनके पास में एलओआई आ रहा है। बहुत सारे students के पास में एलओआई आ रहा है, कुछ students का अभी तक नहीं आया है, बट स्लोली ग्रेजुअली wipro अभी सभी के पास में मेल सेंड कर रहा है, आप भी थोड़ा सा वेट कर लो, आपके पास में भी मेल जरूर आ जाएगा, क्योंकि कुछ टेक्निकल ग्लिचेस के कारण wipro का जो रिजल्ट आने का जो प्रोसेस है वो स्लो हो गया है। मीन्स wipro अभी भी धीरे धीरे रिजल्ट सेंड कर रहा है, ठीक है फ्रेंड्स, तो थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा। इस मेल में आपके लिए क्या पॉइंट मेंशन किया हुआ है वो मैं आपको बता देता हूं। सबसे पहले congratulations on getting one step closer to join the wipro family. आपको आपका Onboarding Process फास्ट करने के लिए, मीन्स इजी करने के लिए wipro ने ये मेल सेंड किया है जिसमें मेंशन किया हुआ है in order to plan a smooth onboarding process we require you to fill in few mandatory details. Mandatory details जो आपका जरूरी डिटेल्स है वो आपको फिल करना है, कहाँ से कैसे फिल करना है वो सारा कुछ मेंशन किया हुआ है, मैं आपको बता देता हूँ। मेंशन किया हुआ है that in order to plan, sorry यहाँ पे we request you to log in to your Superset account and had submit the relevant details with the respected availability in infrastructure, location and skill preferences. ये सारा कुछ आपको जो डॉक्यूमेंट्स है, जो डिटेल्स हैं, वो 10 तारीख के मीन्स 10 दिसंबर 5 पीएम से पहले आपको सबमिट करना है। आपको प्रोसेस यहाँ पे मेंशन किया हुआ है, like करना क्या क्या है। Log in to Superset, go to the job profile, click on the job profile and scroll down to additional questions, click on edit and select the relevant answers, save changes. तो ये सारा कुछ आपको काम करना है आपका Onboarding Process आसान करने के लिए, इजी करने के लिए और फास्ट करने के लिए। अभी का जो दो बड़ा अपडेट्स है वो मैंने आप सबके साथ में शेयर किया है। अगर आपके मन में भी कोई क्वेरी है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इंस्टा आईडी है फ्रेंड्स, आप वहां पर मुझे डायरेक्ट मैसेज कर सकते हैं, वहां पर मैं आपकी पर्सनली हेल्प कर दूंगा, तो वहां पर आप मुझे मैसेज करिए, क्योंकि youTube पे अभी कमेंट का रिप्लाई करना मेरे लिए बहुत मुश्किल हो गया है, बट इंस्टाग्राम वहाँ पे थोड़ा ईजी है क्योंकि वहाँ पर मैं और मेरा टीम दोनों काम करते हैं, तो वहाँ पर आपको रिप्लाई मिल जाएगा फ्रेंड्स। उसके बाद मैं आपके कुछ कमेंट्स का भी मैं रिप्लाई कर देता हूँ, like what is event date in onboarding pass form, it's showing इतना। आपका अगर 2020 है तो आपका जो, अ, बोर्डिंग पास है वो आपका सही शो कर रहा है, इस, इसके लिए कोई टेंशन लेने वाली बात नहीं है। उसके बाद मैं नीचे आता हूँ, same also I had H R on 26 November but still not get any update. Means within 1 to 2 weeks आप सभी के पास में अपडेट आ जाएगा, बट क्योंकि wipro का जो अभी जो रिजल्ट है वो सही तरीके से नहीं आ रहा है, means due to technical glitches they are result, uh, releasing the results very gradually, so you have to wait for 1 to 2 weeks more. Okay, उसके बाद में bro I had my business discussion round on twenty fifth November, received technical glitches mail on 30 November. Am I selected or not? Yes, you are selected, but due to the technical glitches, Wipro is not releasing your LOI on this time, so you have to wait for it. Okay. Uh, Shreya Sharma sir, I am a 2021 pass out batch and I haven't received the onboarding mail or any update after PJP and PBL mail. Within 1 to 2 weeks ma'am, within 1 to 2 weeks आपके पास में भी आ जाएगा। थोड़ा सा प्रॉब्लम अभी wipro के साथ में चल रहा है, so no problem. Hello sir, I am M C A student from Karnataka. I received document verification from Tech Mahindra. I didn't have any final sem marks, marks card, result are not yet received. आप अपने college से एक बोनाफाइड बनवा सकते हो, like you have completed your final examination, means 8th sem examination, and result has not been published yet or, uh, out yet, but you are graduated from this university and your roll number, marks, f-, f-, um, means your following details, so you can upload that too. Uh, one more thing, uh, do verify it from your TPO, means training and plus, placement officer, okay, from your, uh, training and placement cell. Whether is it internship, uh, it is the permanent job, but आपको internship पहले करना पड़ेगा वहाँ पे। Okay, go and get result from TCS. आपके पास अगर कोई क्वेरी है फ्रेंड्स तो आप मुझे ज़रूर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो इंस्टा आईडी है आप वहाँ पर मुझे कमेंट करिए, वहाँ पर मुझे आप मैसेज करिए, फॉलो करिए, और यहाँ पर भी चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा फ्रेंड्स। अपने फ्रेंड्स के साथ में जरूर इस video को शेयर कर दीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट video है। अगर किसी तरह का कोई क्वेरी हो तो मुझे मैसेज जरूर करिएगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इंस्टा आईडी है वहाँ पे। Thank you, thank you all.